नमस्कार दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल खरेलू उपाई में आपका तह दिल से स्वागत है और आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे एंटी ओक्सिडेंट वाले आहर जो आसानी से उपलब्ध हैं के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को ला अक्सर एंटी ओक्सिडेंट की चर्चा अच्छे स्वास्थे और रोगों को रोखने के बारे में किया जाता हैं यह शक्तिशाली पदार्थ ज्यादातर ताजे फलों और सब्जियों में पाया जाता है आज हम एंटी ओक्सिडेंट वाले आहर के बारे में बात करेंगे यह इसे कई बीमारियों में बहुत ही फाइदेमंद है। जामुन आपके दिल संग्यानात्मत कार्य, मधुमेह प्रबंधन, वजन नियंत्रन और कैंसर की रोकथाम के लिए भी फाइदेमंद होता है। अनार एंटियोक्सिडेंट वाले आहार की बात करें तो अनार एक शक्तिशाली एंटियोक्सिडेंट है। यह फल आपके रंग को साफ करने में मदद करता है। जामुन की तरह यह फल विटामिन सी का एक अध्भुत स्रोग भी है। अनार के अन्या लाभ में स्तन और प्रोस्टेट कैंसर की रोक्थाम, रक्त चाप, कटिया और जोडों में दर्द से राहत देने का काम करता है। एंटियोक्सिडेंट से भरपूर डार्क चॉकलेट फाइबर, लोहा, मैगनीशियम, तामबे, मैंगनीज, पोटेशियम और अन्य महत्वपूर पोशक तत्वों से भरपूर डार्क चॉकलेट आपके स्वास्थे के लिए फाइदे मंद है। एंटियोक्सिडेंट जैसे की पॉलिफैनोल, फ्लैनोल और केटिन्स के साथ भरी हुई है। एक अध्ययन में पाया गया की डार्क चॉकलेट की नियमित सेवन अल्ट्र वाइलेट के रनों से आपकी रक्षा करता है। इसके अलावा डाक चॉकलेट मस्तिष्ट स्वास्थे में सुधार करता है। रक्षाप को कम करता है और HDL अच्छा, कॉलेस्ट्रॉल के स्तर को बढ़ाता है। शक्तिशाली एंटियोक्सिडेंट है ग्रीन टी। दिल के दोरे और स्ट्रोक, ग्लुकोमा और उच्छ कॉलेस्ट्रॉल के जोखिम को कम करने में सहायक ग्रीन टी एक शक्तिशाली एंटियोक्सिडेंट है। इसके अलावा ग्रीन टी त्वचा के लिए सबसे ताकतवर खाद्यपदार्थ है। यह त्वचा में ग्लूल आने का काम करता है। इसका एंटी इन्फलेमेंटरी गून डाक सकल, जूर्यां और मूहासे को कम करता है। सेब में एंटी ओक्सीडेंट की प्रचुर मात्रा फाइबर से भरपूर सेब में भी एंटी ओक्सीडेंट प्रचुर मात्रा में पाया जाता है इसके अलावा इसमें विटामिन C भी होता है पा, टको स्वस्थाय को करने के अलावा से त्वचा, वजन, लूबलाज शुगर स्थर और कैंसर को रूखने में मदद करता है. एंटियोक्सिडेंट से भरपूर लहसुन लहसुन में anti-inflammatory गुन है, जो त्वचा के रोगों से लड़ने में मदद करता है. इसके अलावा यह मुहासे को खत्म करने में मदद कर सकता है. लहसुन एंटियोक्सिडेंट के रूप में कार्य करता है. यह हड्डियों की स्वास्थे में सुधार करता है और शरीर की detox में सहा तर्बूज एंटियोक्सिडेंट लाइकोपीन और विटामिन A का सरवश्रेश्ट स्रोथ है जो की सीवम उत्पादन के लिए आवश्यक है और आपकी तवचा को हाईग्रेटेड और मा इस्चराइच करता है. इसके अलावा तर्बूज कैंसर को रोपने में मदद करता है, खृदै स्वास्थे में सुधार करता है. उम्मीद करते हैं आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी. अगर आपको ये वीडियो अन्फॉर्मटिव लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ फेस्बुक और वाट्स अप पर जैसी जगहों पर शेय चल रहा हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख कर बताना ना भूले, हम जल्द से जल्द जवाब देंगे. और अगर आप इस चैनल पर नए हैं या अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल घरेलू उपाए सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंट सब्सक्राइब कर ले क्य कि रोजाना हम आपके लिए ऐसी ही महत्वपून जानकारी वाले वीडियो लेकर आते रहते हैं मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों.